बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब व्यूअर्स? आज मैंने बनाया है Aloo gobi. Aloo gobi ki sabzi बनाई है, जो कि बहुत ही इजी है और बहुत ही मेरी तो फेवरेट है, आप लोगों को भी अच्छी लगेगी। और ये बनाना भी बहुत ही आसान है। और वीडियो देख के आप लोग भी इस तरह की ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आप सबको पसंद आएगी। और साथ ही आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। रिक्वेस्ट है आप सबसे। तो चलें जी, हम बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मैंने ली है कढ़ाई, उसमें डालेंगे ऑयल। ऑयल डाल के हम गरम कर लेंगे। ऑयल गरम होगा तो हम इस पर प्याज ऐड करेंगे। प्याज को फ्राई करेंगे और ब्राउन कर लेंगे। ये देखिए प्याज हमारे ब्राउन हो रहे हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च कटी हुई और अदरक लहसुन का पेस्ट। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल के निकाल लिया था, ये हमने ऐड कर दिए हैं और इसको थोड़ा फ्राई होने देंगे। और साथ ही कुछ मसाले हैं, काली मिर्च, गरम मसाला पाउडर, नमक, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर। ये चीज़ें अब हम इसमें ऐड कर देंगे और फिर इनको मिक्स करेंगे, थोड़ा भून लेंगे। साथ ही ये गोभी बारीक कटी हुई, जिस तरह के पीसेस आपको पसंद है उसी तरह के कट कर लें। कुछ लोगों को ज़्यादा बड़ी पसंद होती है और कुछ को छोटी कटी हुई। और साथ ही आलू, इनको मैंने पानी में डाल के रखा हुआ था, देखिए। और थोड़ा सा इसको भून लेंगे, तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए हम इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए फ्राई हो रही है। अब हम इसमें दही ऐड कर देंगे। तकरीबन पाँच से छः मिनट मैंने इसको भूना है। अब दही ऐड करने के बाद हमने इसको ऊपर से कवर कर देना है ताकि ये आलू और गोभी जो है वो दही के पानी में ही जो है गल जाए और इसकी अच्छी सी खुशबू आना शुरू हो जाए। ये देखें पाँच से दस मिनट मैंने इसको दम पे रखा था तकरीबन। तो ये देखें उसके बाद आलू भी हमारे अच्छे से गल चुके हैं और सब्ज़ी ने भी पानी सॉरी ऑयल छोड़ दिया है। ये देखें, और बहुत ही अच्छी बनी है, अच्छी खुशबुएँ आ रही थी इस टाइम पे। अब हम इसमें धनिया ऐड करेंगे।
हरी कटी हुई, साथ ही हरी कटी हुई मिर्चें बारीक बारीक कट की हुई, वो ऐड कर देंगे। और अगर आप थोड़ा सा लेमन जूस ऐड करना चाहें तो वो भी ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए हमारा Aloo gobi ki sabzi रेडी है, जो कि बहुत ही अच्छी, बहुत मज़े की बनी है। उम्मीद है आप सबको भी पसंद आएगी। नेक्स्ट रेसिपी के साथ हाज़िर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।